अठारा साल की उमर में बच्चों की शादी हो जानी चाहिए बिरकोल सई फैसला है ये बच्ची की शादी जल्दी हो जाएगी लड़के की शादी जल्दी हो जाएगी तो गुराई कम हो कौन हैं यह लोग ठीक होनी जाए यह बज़े की शादी है ने 18 साल की उमर में इस नहीं है थोड़ा सा और टाइम दिया जाए 20 प्लस हो तो फिर पॉसिबल है अठारा साल की उमर में शादी कर देनी चाहिए मेरी मामा को पैसे दे देनी चाहिए एक बार मैंने कमिटमेंट कर दी तो फिर मैं अपने आपके लिए तैमूर और मैं कमारे लोगों के लिए खुश खबरी लेकर आई हूँ हमारी अदालत की जानेब से एक हुकम आया है कि जिनकी उमर 18 साल हो गई है उनकी शादी जरूर करवा देनी चाहिए और जो नहीं करवाएंगे उनके वालदैन को जुर्माना भरना पड़ेगा जी हाँ इसके उपर रद्य अमल क्या आया है आईये हम अपनी पाकिस्तानी अवाम से जानते हैं आईये मेरे साह勥 अधालत की जानेब से आया है के 18 साल की उमर में बच्छों की शादी हो जानी चाहिए और जो वाल्य देन साहिए और जिन गया थे जो कर देनी चाहिए और जहां तक जुर्माने का है वो थोड़ी सी ज्यात्ती हो जाएगी तो बाकी आपको पता है कि हमारे वो कहते ना कौम जब तक कोई चीज प्रेशराइज ना की जाए तो मानतें नहीं इसलिए जर्माना इसलिए दिया गया है कि आप नहीं करेंगे तो यह आपको जर्माना देना पड़ेगा उस दर से बहुत से वालदें शादियां कराएंगे हाँ बिल्कुल फिर तो ठीक है होना चाहिए डेफिनिट जड़ करेंडाम ङलादें में थोड़ा ताइम लग जाते हैं उसके बाद फोड़ा सा पेरेंटि का भी है कि वो बच्चों को आवेरनेस दे चीज की कि आपने इस तरह प्रेक्टिकला लाइफ में जाना है तो उनको क्या क्या से चाहिए उनको भी तोड़ासा पیरेंट को पे पर करना चाहिए तालत की जानब से हुक्मा आया कि 18 साल की उमर में अगर आप अपने वालदेन आप बच्चों की शादी नहीं कराते तो उनको जुर्माना भरना पड़ेगा आपके नजरिये में ये क्या ठीक बात है ऐसा है कि माशरे में हम चलते रहते हैं देखते रहते हैं मैं हम लोग बरबादी की तरफ है क्योंके काम तो करते नहीं है और शादी जरूरी है अचा 18 साल की उमर में बच्चे पढ़ रहे होते हैं आपको लगता है कि वो सेटल हो जाएंगे कि वो शादी कर सकें वो जो दौर गुजर गया है जिसमें जीनियर बनते थे जिसमें सेंसद बनते थे अब वो खत्म हो गया तो है क्योंकि अब तो आपका मीडिया इतना ज्यादा है फेस्बुक और जो बाप माँ बाप हैं वो इतने बीजी हो चुके हैं उलाद को सिर्फ नौकलों के हाथ बेज़ते हैं कि वो उनको करें अब जो थोड़े समझदार होते हैं इतने में दर जा चुके होते हैं कि वो किसी काम के नहीं होते हैं हमारे अदालत की जानेब से हुकम आया है कि 18 साल की उमर में अगर आप शादी नहीं करवाते तो आपके वालते हैं इनको जुबाना बढ़ना पड़ेगा आपको क्या लगता है ये ठीक बात है देखें उनको सौर अचा जी नाजरीर मेरे साथ एक चोटा बच्चा मौजूद है हम उनसे जानें के पहले कि उनकी उमर क्या है और उसके बाद फिर आगे मजीद बात करेंगे असलाम लेकुम वालेकुम असलाम आपका नाम रहान अचा रहान आपकी उमर क्या है 17 साल ओ सत्रा साल इसका मतलब है कि फिर 18 साल की उमर में आपकी शादी होना जरूरी है वो किसलिए आपको पता है कानून एक हमारी तरफ से बदालत की जानब से हुआ है कि 18 साल की उमर में अगर आपकी शादी नहीं होगी तो आपके वालदेन को जर्माना बढ़ना पड़ेगा यह कब से स्टार्ट आपके जाएंगे यह तो आप ठीक कहा है हो जानी चाहिए वैसे तो इस जो यह आप खुश है इस पर मैं आप जाते हैं कि आपके 18 साल की उमर में अगर वालदेन शादी ना करें अपने बच्चों के तो उनको जुर्माना देना पड़ेगा ता आपका नजरिया क्या इस प रख अधरा साल के उमर में अधरा साल की होना जाहिए थ scorकार शाध्रा के अपको जम्खन है क्या मेरा कहिए हैं उस टाइम पर बच्शे सेटल नहीं होते क्या लगता है कि आपको जिम्हदारी उठाने के लिए काबिल होते हैं ने अभी उठा सकते हैं आपको तो यह वारे मारून नसीब कि मुझे तेरे जैसी बहु मिली देखे बचे मुफूद हो जाते हैं अगर शादी हो जाए तो आज के दोर में जैसे जो मौल जा रहा है आज के दोर में थारा साल कही होना चाहिए अगर 18 यर्स के बच्चे हो जाए और उनकी शादी ना करवाएं तो उनको जुर्वाना प्रशादी हो जाएं तो उनको जुर्वाना प्रशादी हो जाते हैं बना पड़ेगा आपको क्या लगता है यह ठीक बात है एक हिसाब से ठीक है और एक हिसाब से नहीं भी है अलेदा अलेदा हिसाब बताईएगा और ठीक इससाब से है कि जैसे आशकल लोग मतलब टाइम वेस्ट कर रहे हैं बाहर आउट साइट जाकर कर तो टाइम पास यह यह जो चीजे होती है यह मैटर करती है तो अगर जिनकी जाज़त देती है यानि कि जो लोग है अलाओ है उनके पेरेंट साफोर्ड कर सकते हैं अब यह एक हुकम आगया हुआ है और अगर आप नहीं करेंगे तो आपको उसकी जर्माना देना पड़ेगा और जो फोर्ड न प्रशे हों को जालेंगे अच्छा मुझे पताया अपकी एज क्या है अब यह एटीन प्लस होनी है अभी जस्ट एटीन हो इसका मतलब आपके करवाना पड़ेगा आपको लगता है कि आप सटल हैं कि आप शादी कर सकें नहीं हूं मैंनी मानता कि मुझे यह चीज करनी चाह प्रशन दालत में कानून लाया गया है कि अगर आपके 18 साल की उमर की बच्चे कोई शादी ना करवाई जा तो वालतायन को उस पर जर्माना देना पड़ेगा आपको क्या लगता है आपका क्या रदेमल आपके क्या ख्याल आते हैं यह जो इस टाइम वक्त जदोर चल रहा है ना इसमें एक ठीक भी है कि यह हमारे हज़ूर सलम का फरमान है कि जब बेटा बेटी काभी लोजे शादी के उनकी शादी कर दी जाए जड़ा मेरी शादी करवाईगा जड़ा सनाफी कार्ट बनवाईगा उननों वोड़ दी मान कुछ हाथ तक यह सही नहीं भी है क्योंकि 18-19 साल की उमर में बच्चा अभी तक अपना कारोबार बगारा कुछ सेट नहीं कर सकता होता और सिरुप उसकी पढ़ने की उमर होती है नहीं मैं यह श्वादी नहीं कर सकते असामलीकूम आपका नाम आशा श्वेफ आचा मिसाइशा आप से पूछा चारे थे कि सिंद इसंबली में यह कानून लाया गया है सिंद अदालत में एम सॉरी लाया गया है कि ठारा साल की एज में जो बचा हो आ जाता है तो पेरेंट एटीन्द में आप तो Мосक्न ड Βी नहीं आपने किया ग्रैद्टीन में आपने क Princlet कि हुए बच्चे जो होते हैं वह क्राब हो जाते हैं इसी एज। पच्चे तो आफ़टर 15 के बाद भीया हुआ हो सकते 13 के जो खराब होसकते लिः और पर अभी है वह श्वाक अलब आपने सबसे पहले घबराना नहीं है, आपको जुर्माना देना पड़ेगा अगर आप 18 साल के बच्चों की शादी नहीं करते हैं, तो आपका क्या रद्यमल है इस पर? मेरा तो यह experience हो गया है, नाइडू साब की लड़की को देखो, 94% आये हैं, अरे उसी को तो देखता रहता है, मुझे नहीं के बच्चों को थोड़ा सा मिचोर होना चाहिए, बच्चियों को भी और बच्चों को भी, अब अब अदालती हुकम के बारे में आप क्या कहेंगी? अदालत के तो और भी बहुत से हुकम आते हैं, अब हारे जुर्माना भेरेंगी? मैं तो बर्दूंगी आपके नजरीये में क्या एज होती है जिसमें बच्चा सेटल हो जाए और शादी कर देनी चाहिए? 25 लड़की की 18 और 25 में बहुत फरक है? ने, मेरा एक्सपिरियंस में अपना बता रही है, 25 होनी चाहिए, क्योंके बच्चा मिचोर हो जाए और घर का महौल जो जबसे ज़्यादा डिपेंड करते है अच्छा नवीद बताएं, आपकी एज क्या है? 16 अच्छा डालत की जानब से उपमाया है कि अगर आपकी 18 साल की उमर में शादी ना की जाए तो आपके जो पेरेंट्स ने उनको जुर्माना भरना पड़ेगा, आपको क्या लगता है? 18 साल की उमर में शादी कर देनी चाहिए? मेरी मामा पैसे दे देने चाहिए क्या अबना तुनी? क्यों कि इस अच्छादी रहना चाहिए? इस अच्छा क्या क्या आपको शादी आजाप लगती है? इस तो महीं कौन से परकते हैं? यह क्या बात हुए आपके पैरेंट्स उभी तो की है? मेरे पस कोई फाज नहीं है मुझे माहफ कर दे आप लुग सारे मुझे छुटी देदे अगर आपके एज होगी 18 तो आप शादी कर लेंगी सोचेंगे आगे जागा भी नहीं फिर आपके पेरेंट्स को जुर्माना भरना पड़ेगा अगर आप पेरेंट्स बच्चों की शादी नहीं करते तो उनको जुर्माना देना पड़ेगा आपका नजरीया क्या इस पे मैं तो कहती हो नहीं करनी जाहिए आपकी शादी हुई है नहीं नहीं आपका कितना बच्छे पढ़ें लिखें कुछ काम याब हो तो फीर है ना बच्छों पता है मीडिया इतना फैल गया हुए थी बेहाई फैल रहे बच्छे उसी एज पर खरा 15-18 साल की उमर में शादी हो जानी चाहिए और कुछ तो यह कहते हैं कि जी मैं तो अपनी ममी से कहूंगा कि मेरा जुर्माना भर्दें इस अजाब में मुझे न डालें शादी अजाब अल्लाई करम करें इस चीज़ पे झाल करें !